हलो गाइज वल्कम है आप सबी लोगों को मेरे चानल पर मैं हूँ शलता आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही हलफुल वीडियो लेकर आई हूँ तो प्लीज एंट तक बने रहिएगा आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही मज़ेदार और यूसफुल क्योंकि हर ए अच्छी बात तो और कुछ होई नहीं सकती बतब इससे खुशकबरी ऐसी खुशकबरी तो हम सब को चाहिए होती है एवरी डे हम सब लोगों पता है एवरी डे फिट एंड हेल्दी रहना कितना अच्छा होता है अगर आप अंदर से फिट हेल्दी रहते हो तो आप पूरे तो दो पर इसके साथ हम लोग मेड भी रख लेते हैं और कभी कभी क्या होता है हमारा जिम जाना, एक्सराइज करना, जॉगिंग पे जाना ये सब हम स्किप कर देते हैं तो ये बहुत मुश्किल हो जाती है जिस दिन हम जिम न जाये, जिस दिन हम एक्सराइज ना करें, जिस दिन हम जॉगिंग पे न जाये, हमारे हल्थ के लिए भी बहुत नुक्सान मंद होता है तो क्यों न ऐसा करते हैं, अगर हमारे घर में मेट रहती हैं, मेट का कुछ-कुछ काम अगर हम कर लेते हैं, मेट को फ्री कर देते हैं, फ्री मतलब घर मेट ही नहीं रखते हैं, तो फिर हम वो सारे कुछ-कुछ काम अगर हम खुद करते हैं, या फिर घर के मेंबर्स सब मिलक तो फिर क्या होता है, मेट का काम भी खुद करन लेना होता है पैसे कि बचत भी होती है हमारा काम भी हो जाता है और हमारा फिट्नेस भी बनाए रखता है लाग अगर हम अपनी मम्मी को देख ले Out来 लेक जाए इनके जमानी के अगर बात करें तो कहां भी होते थी इतने सारे मेट तब तब क्या कई बाहर के लोग इतने काम करने आती हैं आते थी बहुत बड़े बड़े लोगों के घर में देखने को मिलता था कि उनके घर में हेलपर है वैसे हमारी मम्या भी काम करती है बहुत सारा काम कर लेती है तो भी पहले के दिनों में मम्या इतना सारा काम कर लेती थी, कैसे कर लेती थी और fit and healthy भी रहती देख लो आप अभी भी हमारी जो नानी दादी है, 80 के उपर उनकी age हो गई है फिर भी कई लोग इतने अच्छे, strong है, मतलब आसपास देखो के तो शौक हो जाओगे, वो कैसे? Every day हम जो काम करते हैं, उसके अंदर ही exercise होते हैं क्यों ना जान ले वो क्या है? अगर हम लोग every day, पहले की दिनों में, जैसे पोचा लगाते थे घर का, हम कैसे बैट कर हाथों से पोचा लगाते थे? वो जेसरे आपको याद है जरूर, क्या होता था? हमारे whole body movement होती थी बैट कर पोचा लगाने से क्या होता है? belly fat भी दूर होता है तो यह बहुत अच्छा एक exercise है, हमारे belly fat दूर करने का बैट कर पोचा लगाती है जब हम तो हमारे belly fat भी दूर होता है, और हमारे exercise भी हो जाता है, साथ साथ हमारे काम भी हो जाता है extra, उसके साथ हमें gym नहीं जाना पड़ता, उसके साथ हमें exercise नहीं करना पड़ता और हमारा पसीना भी निकलता है, कहते है न, exercise करते करते हैं अगर आपका पसीना निकल गया तो बस आपका काम हो गया पहले के दिनों में शिल बट्टे का यूज होता था, जब से mixi grinder आया है, हर घर में, हर kitchen में घुज गया है mixi grinder तो हम क्या करते हैं शिल बट्टे का यूज ही नहीं करते हैं या शिल बट्टे का यूज करते थे पहले तो क्या होता था शोल्डर मुब्मेंट होता था अपर बेली या फिर पेट का उपर वाला हिस्सा है पूरा उतना तक मुब्मेंट होता था क्या होता-तर शोल्डर के साथ-साथ, अपर बेली फाट भी, जितना है, वो कम हो जाता था हम अभी सुनते हैं, हमारा ब्रेस्ट ब्लफी हो रहा है या फिर झ्जोटा है बड़ा करना है , इस छोटा करना नहीं यह सारे प्रॉब्लम्स हम एकसिर्स करते हैं ये वो खाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, पर आप एक बार याद करो, जब हम शिलबटे में पीसते थे, मसारे पीसते थे, या शिलबटे का काम जब करते थे, पूरा शोल्डर अपर बेली तक हमारा मुव होता था, वो भी एक बहुत अच्छे exercise है, और ये जो हम everyday पौधो को पानी देते हैं, यहां ये कोई exercise नहीं है, पर, believe me guys, जब हम पौधो को पानी देते हैं, जब हम उनके साथ टाइम स्पेंड करते हैं, उनके साथ साथ हमारा एक मी टाइम गुजर जाता है, मी टाइम के साथ साथ हमारे आखों को जो ग्रीनरी मिलती है, और हमारे पूरे ब ग्रीनरी के आसपास रहते हो, ग्रीनरी के बीच रहते हो, वो उतना ही helpful है आपके लिए, तो सुभे सुभे उठिये, पौधो को पानी दीजिए, पौधो के साथ थोरा टाइम स्पेंड कीजिए, और घर में पौधे भी लगाईए, तो इससे घर में पौधे लगाने होंग यह जो आप हर टाइम पे लैपटॉप, मोबाइल यह सब बैट के देखते रहते हो ना, तो आपको आखों को ग्रीनरी अगर मिलती है, इससे भी बहुत रहत मिलती है, नेक्स्ट आते हैं साइकलिंग, जब हम साइकलिंग करते थे, अभी तो स्कूटी हो गई है, कार वगेर पर अभी देखिए, थाई फैट घटाने के लिए भी हमें एक्साइस करना पड़ता है, जिम जाना पड़ता है, नेक्स्ट आते हैं, जितना हमें वाकिंग डिस्टंस है, अगर हम वाकिंग डिस्टंस में उतना जाएंगे, थोड़ा देर पैदल चल जाएंगे, तो फिर य कोशिश कीजिए, एवरी डे, 15-20 मिनिट पैदल चलने की, वाक करने की, यह हमारे हल्थ के लिए बहुत ही हल्फुल है, फाइदे मंद है, मुझे पता है आप सब लोगों को यह सारे एक्सराइस के बारे में पता है, पर वही एक बर वीडियो लाकर मैंने आप लोगों को य कि हलड़ पर नहीं आती है, उस बिन तो हमें पता चलता हायों कितना मुश्किल हो जाता है, क्युंकि हम उ सकाम की रुज्टरू होते हैं, तो अगर हम अब वो उसकाम की यह बहुत ही ज़रुरत होती है, और हाँ, अगर ऐसा करते हो तो बचत भी हो जाती है, तो फिर फ्रेंट्स और फैमिली को भी बचत हो जाएगी, हमारा भी टाइम बच जाएगा, और काम भी हो जाएगा, और जो आज नए हो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलना, ऐसे ही बहुत helpful वीडियो मैं लाने वाली हूँ और भी और मेरे पिछले वीडियो में भी आपको ऐसे बहुत सारे helpful वीडियो मिल जाएंगे और बेल आइकन के साथ कहीजिए ताकि मेरे हर नए वीडियो की notification आपको मिलते रहें तो आज के लिए इतना ही बाबाई